हेलो फ्रेंड्स, आज सीखेंगे हम साड़ी से kurti बनाना प्लेट वाली। तो जिसके लिए फ्रेंड जो साड़ी का बॉर्डर था उसको मैंने अलग कर लिया है। मैं आपको पहले साड़ी दिखाई देती हूँ। ये देखिए, ये तो है इसका पल्लू वाला हिस्सा और ये है पूरा जो जिससे हम प्लेट बनाते हैं, ये वो वाला हिस्सा है। यानी ये साड़ी है जो वो डबल कलर की। मैं क्या करूँगी फ्रेंड्स कि पल्लू वाले हिस्से को अलग कर दूँगी। तो ये देखिए, मैंने पल्लू वाले हिस्से को अलग कर दिया, उससे टॉप पार्ट और स्लीव्स बनाएँगे। अब मैंने अस्तर लिया है, अस्तर को चार फोल्ड में करके बिछा लीजिए। लेंथ में हमने सोलह इंच लिया है, पंद्रह का तैयार रहेगा। चौड़ाई में सात इंच पे हमने शोल्डर ले लिया है, हमने तेरह इंच चौड़ा कपड़ा रखा है ये, यानी टोटल नापेंगे तो छब्बीस इंच होगा। और सात इंच पे ही अपने आर्म होल ले लिए हैं। और जैसे चालीस है इनकी ब्रेस्ट, तो चालीस का चौथा हिस्सा आता है दस, तो हमने यहाँ पे ढाई ढाई इंच का मार्जिन लेके कमर में भी ढाई इंच का मार्जिन लिया है और ब्रेस्ट में भी, क्योंकि जब हम अस्तर और मेन फैब्रिक जॉर्जेट का फैब्रिक है साड़ी का तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलता है, तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही लेके चला है। अब बैक पार्ट में हमने डेढ़ इंच की गोलाई दे दी है, फ्रंट में हमने एक इंच की दे दी है। अब बस इनको कट कर देंगे जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है, और एक इंच की गोलाई दी है मैंने नीचे साइड से, फिटिंग वाली साइड से। दोनों पार्ट्स को खोलेंगे, एक बैक पार्ट को अलग करके फ्रंट आर्म होल की cutting कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ से मैंने फ्रंट आर्म होल की cutting कर ली है। अब जो लहरिया वाला पल्लू वाला हिस्सा था उसमें जो बूटी आई हुई है उसी के हिसाब से हमने कट करना है कपड़ा, ताकि ज़्यादा बूटी आ जाए इस पर अपने टॉप पार्ट पे। तो देखिए तीन बूटियाँ आ गई हैं। अब दूसरे पार्ट को भी ऐसे ही रख के हम cutting कर लेंगे। साथ के साथ मैंने पिन भी लगा ली है ताकि सिलने में ईजी हो। अभी ये है फ्रेंड्स हमारा घेरे वाला हिस्सा, ये देखिए इसको हम अच्छे से बिछा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको बिछा लिया है चार फोल्ड में। अब आपको जितनी भी लंबाई रखनी है उतना आप रख के और एक्स्ट्रा को कट कर दीजिए। तो देखिए जैसे कि मैं इसे घुटने तक बनाऊंगी तो मैं इसे तैंतालीस चौवालीस इंच तक का ही बनाऊंगी, उससे ज़्यादा नहीं बनाऊंगी क्योंकि इसके नीचे स्लैक्स होगी। लॉन्ग में बनाना चाहती हूँ तो फुल रख लीजिए। और इस तरीके से हमें इसमें प्लेटें डालनी होंगी। तो हमने साड़ी का पूरा पार्ट ले लिया है। अब जो हमने ये अस्तर लिया है ये है हमारा लगभग साढ़े तीन मीटर अस्तर। इसको हम ऐसे ट्रायंगल में बिछा के, और जैसे कमर है यहाँ पे हमारी जितनी भी कमर होती है उसमें छत्तीस कमर है तो नौ आ रहा है। नौ में हमने सिर्फ एक इंच एक्स्ट्रा लिया है तो हमारा हो गया दस इंच। तो दस इंच पे हमने ले लिया है यहाँ से। अब हमने अस्तर को इस अपने मेन फैब्रिक से लगभग तीन से चार इंच ऊंचा कट करना है लेंथ में। तो यहाँ से हमने इसको चार इंच ऊंचा रखा है, थोड़ा सा इसमें जोड़ भी आएगा। तो पहले इसमें किनारे वाले पार्ट को निकाल के यहाँ पे जोड़ लगा के एक्स्ट्रा को फिर से कट कर देंगे। पिन भी लगा दी है मैंने साथ के साथ ताकि सिलने में इजी रहे। जैसे जोड़ आ रहा है ऐसे ही सिलना है, दूसरे पार्ट में भी सेम ऐसे ही जोड़ लगा लेना है।
अब देखिए जो हमने पिन लगाई थी cutting करते टाइम ही, बस उन्हीं पिन को निकालते जाएँगे और सिलाई लगाते हुए जाएँगे। देखिए बहुत इजी हो जाता है अगर हम ऐसे cutting करते हैं। तो साड़ी जॉर्जेट की है तो बहुत सॉफ्ट है साड़ी, तो हमने कोशिश की है कि इसमें जो थोड़ा बहुत वर्क है वो आए इसमें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे एक सेंटर बना, मोड़ के सेंटर से और एक सेंटर में एक निशान बनाएँगे और एक कट मार लेंगे। अब ये हमने बोट नेक बनाया है। बोट नेक को हमने चार पाँच इंच लंबा रखा है, चार इंच चौड़ा रखा है और इसके भी सेंटर में हमने निशान लगा लिया है। ये देखिए, अब बस यहाँ पे पिन लगा के चारों तरफ को इसमें सिलाइयाँ, मतलब पूरे राउंड में सिलाई लगा के मैंने सीधी साइड को गले को उल्टा करके रखा है फ्रेंड, जैसे आपको दिख रहा है। अभी एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके अलग हटा देंगे और इसमें छोटे-छोटे कट लगाएँगे, सिलाई ना कटे आपकी, ध्यान रखें। और फिर इसको रॉन्ग साइड को पलट के तुरपाई कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस पर तुरपाई कर ली है। अब साढ़े तीन इंच का डिस्टेंस देके हम छः इंच लंबी प्लेट डालेंगे दोनों साइड को, मतलब बैक में भी सेम डालनी है और फ्रंट में भी। और देखिए बैक का गला भी ऐसा ही बनेगा, इतना ही लंबा इतना ही चौड़ा। तो बस दोनों साइड को प्लेट डल गई हैं, सिलनी है। अब इनको हम लगभग आधा आधा इंच का डाल लेंगे, इस साइड भी इस साइड भी। प्लेट डालने से फिटिंग बहुत अच्छी आती है, तो आप भी ज़रूर डालें। अब दूसरी साइड भी ऐसे ही प्लेट को डालेंगे और गला मैंने बना लिया है। और फिर जो हमने साड़ी ली थी उससे हम प्लेटें डालेंगे इसमें। तो फ्रेंड्स उसके लिए मैंने जो अम्ब्रेला अस्तर कट किया है उसी का यूज़ करके, तो देखिए दोनों साइड को हमारी प्लेट डल गई हैं। ये हमारी बाजू है, जो हमारा बॉर्डर बचा था उसको हमने नीचे बॉटम पे अपनी साड़ी के जो घेरा है उस पे लगाना है और बाजू पे लगाना है। तो दोनों के शोल्डर जोड़ लेंगे सबसे पहले हम। ये देखिए यहाँ से दोनों के हमने शोल्डर जोड़ लिए हैं। शोल्डर जोड़ने के बाद यहाँ से भी शोल्डर जोड़ेंगे अच्छे से, और फिर उसके बाद इसमें हम अपनी स्लीव्स वगैरह लगा देंगे। तो ये देखिए अच्छे से जोड़ते हैं तो हमारा जो भी धागे, तो देखिए यहाँ से मैंने इसको कट कर देना है। अब इसको हम ऐसे पलट देंगे। इंटरलॉक भी मैंने साथ के साथ कर लिया है क्योंकि साड़ी से धागे बहुत निकलते हैं। तो ये देखिए ये अच्छे से गला हमारा बन गया है। बाजू को लगा लेंगे, सिंपल बाजू की तरह ही लगाना है। और मैंने जो बाजू की cutting की है उस पर भी, उसके लिए भी मैंने अस्तर कट किया है ताकि थोड़ी सी मजबूती मिल जाए। सॉफ्ट है साड़ी। बस आधा आधा इंच कपड़ा दबाते हुए बिल्कुल ना खींचना है, ना बाजू को खींचना है ना आर्म होल को खींचना है, बिल्कुल आराम आराम से रख के आपको ऐसे सिलाई लगानी है इसके ऊपर। ये देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ। और यहाँ से आपने पिन भी लगा सकते हो अगर आपको ऐसे दिक्कत आती हो तो। मैंने एक पिन लगा ली थी बिल्कुल शोल्डर शोल्डर से मिला के। और हमने जो cutting की है आर्म होल की साइड, वो आपको ध्यान रखना है कि जो गहराई हमने ज़्यादा रखी है वो आपको रखनी है फ्रंट साइड को, जो कम गहराई है वो बैक साइड को रखनी होती है। तो देखिए फ्रेंड्स ये है हमारी बाजू का फाइनल लुक लगाने के बाद, ना बड़ी है ना छोटी है। एक फूल मैंने यहाँ पे भी ले दिया है। अब बस दोनों साइड से इसमें फिटिंग कर देंगे, जितनी भी फिटिंग है आपकी उस हिसाब से आप फिटिंग कर लीजिए। तो बस दोनों आर्म होल वाली साइड अच्छे से मिल रही हैं।
फिटिंग अभी आपको एक साइड को कर लीजिए, या फिर अगर आपको दोनों साइड को फिटिंग करके इसमें तब अपना टॉप पार्ट अटैच करना है तो आप ऐसे भी कर सकते हो, या फिर एक साइड से ही टॉप पार्ट अटैच करके आप तब भी इसमें प्लेटें लगा सकते हो, जैसे भी आपको ठीक लगे। तो मैंने एक साइड को ही फिटिंग की है। अब ये है हमारा मेन फैब्रिक। अब इसमें हम ऐसे सुई से धागा डाल के ऐसे छोटी छोटी चुन्नट डालेंगे। मैं आपको दो तरीके बता दूंगी कैसे कैसे डालनी है। तो ये देखिए, ये है हमारा अस्तर जो हमने थोड़ा सा जोड़ लगाया था, जब पिन भी लगा ली थी उसको सिल के मैंने इंटरलॉक कर लिया है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि मैं इसे देखिए सुई से भी आप डाल सकते हैं, लेकिन मैं हाथ से ही बहुत पतली पतली चुन्नटें डाल लेती हूँ तो मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। जैसे कई बार लोग नहीं डाल पाते तो वो सुई का यूज़ करते हैं, पर मैंने आपको बता दिया है तरीका। बस सुई से लंबे लंबे टाँके लगाते जाएं और इस तरीके से देखिए जितनी भी लंबी साड़ी बची थी बाजू और हमारा ऊपर का टॉप पार्ट कट करने के बाद, मतलब आधा हिस्सा ही मान के चलिए, क्योंकि हमने पल्लू वाला हिस्सा तो जितना था वो निकाल ही दिया है। तो अभी हमारा जितना भी फैब्रिक ये तीन कलर में बचा था उसी की हमें सारी प्लेटें बना लेनी है। इसमें बैक फ्रंट दोनों ही पार्ट हैं, क्योंकि हमने एक हिस्सा सिलाई, सिर्फ हमारी एक हिस्से को सिलाई आएगी, इसमें कट नहीं है बीच में। तो बस ध्यान रखना है जितनी भी हमारी कमर है उतना ही रखना है। आप नाप नाप के देख लें बीच में। तो ये देखिए जितना भी ये लंबा पूरा है, अब बस इसको उल्टा करके रख लेंगे सीधी साइड को, मतलब टॉप पार्ट आपका सीधा होना चाहिए और जो आपका ये है घेरा ये आपका उल्टा होना चाहिए। और प्लेटों को अच्छे से सेट करते हुए सिलाई लगाएंगे। अब दूसरी साइड से फिटिंग कर देंगे। तो एक साइड को ही फिटिंग हमने इसकी छोड़ी थी, तो देखिए यहाँ से भी हमारे दोनों पार्ट बराबर आ रहे हैं। और बस कुछ नहीं करना है, नीचे बॉटम तक आप सिलाई लगा दीजिए। चारों पार्ट को यहाँ से मिलाएंगे पहले आप अच्छे से। ये देखिए ध्यान रखें घूम वगैरह ना सिल जाए आपकी, बस नीचे तक बॉटम तक सिलाई लगा के इंटरलॉक कर लेंगे। ये है हमारी kurti का फाइनल लुक। ये देखिए बहुत अच्छे से बन के आई है। और आपके पास भी अगर ऐसी साड़ी है तो आप भी अपने लिए बना सकती हैं। आपको वीडियो अच्छी लगे थोड़ी सी भी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। आप इसे लॉन्ग में भी बना सकती हैं। धन्यवाद।